नमस्कार भाइयों, मैं हूं बिशन दत्त tips only win से। उम्मीद करता हूं यार सब कुशल मंगल से होंगे दोस्तों। और आ जाते हैं mysore में यार, mysore की रेस है दोस्तों 10 तारीख को, 10 रेसें हैं। पहली रेस 12:30 बजे स्टार्ट है यार, तो बहुत लंबा कार्ड लग रहा है। और जिसे कहते हैं डेढ़ दिन या दो दिन से मैं ही कार्ड देखने में हूँ यार। आ, बड़ी मुश्किल से सिलेक्शन और घोड़े ओड निकालने की कोशिश करी है। उम्मीद करता हूँ कि यार आप लोगों को कुछ बेनिफिट हो। और मैंने कोशिश करी है हर रेस में यार सिलेक्शन जो रहे हैं, जो टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड है, उसमें 3 या 4 घोड़े ही मैक्सिमम रखूं, क्योंकि एक रेस में 7-7 8-8 घोड़े निकल रहे हैं अगर सिलेक्शन से हम देखें तो। तो आ जाते हैं यार पहली रेस में। पहली रेस 1400 मीटर की है दोस्तों, क्लास 5 की रेस है यार। तो बटन वुड है, बटन वुड क्लास 4 जा रहा है, आ, क्लास डाउन करके, मतलब क्लास 4 के रन है इसके, 3-4 रन है। क्लास 5 में एक बारी 1200 मीटर में बहुत बढ़िया रन दिया था यार, स्टार्ट गया था, स्टार्ट टू फिनिश ही होने वाला था। स्कारलेट प्रिंसेस विन दिया गया है और जो विनर हॉर्स था वो डिस्क्वालीफाई हुआ था। तीसरा लगा था घोड़ा, ये सेकंड दे दिया था इसे विनर डिस्क्वालीफाई होने के बाद। तो बहुत बढ़िया घोड़ा है, उम्मीद करते हैं 1400 में अपसेट कर सकता है यार। गोल्ड चार्म है, गोल्ड चार्म के बारे में मैंने एक बारी पहले भी आपको बताया था, उस दिन रेस कैंसिल हो गई थी। बहुत बढ़िया घोड़ा है, उम्मीद करते हैं इस बारी गेट से अच्छा निकले। 15 नंबर का गेट है, डिस्टेंस 1400 मीटर है, डिस्टेंस का भी बेनिफिट है। और एयर वेलोसिटी है, बहुत बढ़िया घोड़ा है यार, एयर वेलोसिटी भी, तो यहाँ पे ये भी अपसेट कर सकता है। और Shivalik emperor Y S Srinath Rakesh ji के घोड़े बैठा है, स्टील से एल्युमिनियम हो रहा है यार घोड़ा। और ये गोल्ड चार्म के साथ ही भागा हुआ है घोड़ा है यार। और ये आपके आगे उड़े दोस्तों। जो मेरा इसमें फाइनल पिक रहेगा यार, 2 number gold charm S John और 1 number Buttonwood J H Rao Arul. Second race में आ जाते हैं दोस्तों। सेकंड रेस में यार मैंने टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड में जो पिक किए हैं घोड़े, 1600 मीटर क्लास 4 की रेस है, फॉरेस्ट व्यू 1400 मीटर जीता हुआ है। आज ये इन्होंने बढ़िया किया क्योंकि जो पहला कार्ड था उसमें इमरान खान ही दे रहे थे, आज अंगद बैठा दिया, 2 किलो का अलाउंस है घोड़े को, तो उम्मीद कर सकते हैं घोड़ा दोबारा जीते यार। ऑरेल है, ऑरेल बहुत बढ़िया घोड़ा है, लास्ट टाइम जीता है। और 4 नंबर मिस्टिक माउंटेन ऑरेल के साथ ही भागा था, गुड थर्ड लगा था घोड़ा उस दिन और ड्रिफ्ट आउट हुआ है घोड़ा भवानी के नीचे। और उम्मीद करते हैं आज अक्षय कुमार के नीचे घोड़ा जीते यार। ये आपके आगे ओड है दोस्तों।
इसमें जो मेरा फाइनल पिक रहेगा दोस्तों, फॉरेस्ट वेव एक नंबर अंगद और चार नंबर मिस्टिक माउंटेन अक्षय कुमार। तीसरी रेस में आ जाते हैं दोस्तों। तीसरी रेस यार 1400 मीटर क्लास फोर की रेस है, एक नंबर है, 1400 मीटर के दो रन जीता हुआ है ऑलरेडी घोड़ा, तो उम्मीद कर सकते हैं तीसरा रन भी जीते घोड़ा। और इसमें घोड़े सारे ही नो विप जो जॉकी बैठे हुए हैं वो ज़्यादा बेटर लग रहे हैं। ऐसा लग रहा था पहले नो विप रेस है, बट विप वाली रेस है दोस्तों। सात नंबर है कंट्री स्पेस है यार, बहुत बढ़िया घोड़ा है। लास्ट टाइम चुप के साथ सेकंड लगा है, डिस्टेंस सवा पाँच लेंथ का है, बट सेकंड भी पाँच लेंथों से हुआ है, तो ये बहुत बढ़िया घोड़ा है यार। और आठ नंबर कैलिफोर्निया गोल्ड, उम्मीद करते हैं कि जीते इस बार यार। और ग्यारह number festive star, last time John के नीचे बहुत लगा था ये घोड़ा और बासठ किलो में चौथा ही हुआ है घोड़ा। और आज दोबारा दर्शन एंटनी बैठा दिया है। एंथनी बहुत बढ़िया राइड करी थी, एंथनी ने दो रन दिए थे लास्ट टाइम 1400 मीटर में, तो यहाँ पे दोबारा उम्मीद कर सकते हैं कि घोड़ा अच्छा रन दे यहाँ पे। ये आपके आगे ओड है दोस्तों। और जो फाइनल पिक रहेगा दोस्तों मेरा इसमें सात नंबर कंट्री स्पेस अंगद, आठ नंबर कैलिफोर्निया गोल्ड सलमान खान। आ जाते हैं यार चौथी रेस में। चौथी रेस में यार जो मैंने पिक किए हैं top horses on field, 1200 metre three year old की रेस है, तो आई द माइंड बहुत बढ़िया घोड़ा और लास्ट टाइम इमरान खान के नीचे कुसाक को नेक से बिडिंग हुई है, पौने नौ लेंथ है, क्लियर था घोड़ा, तो उम्मीद कर सकते हैं जीते इस बारी घोड़ा यार। और सात नंबर है मेबरी, बहुत बढ़िया घोड़ा है यार, दो रन गुड सेकंड लगा हुआ घोड़ा है, गैलरी क्वीन के साथ लगा सेकंड, फिर कालाहारी गोल्ड के साथ गुड सेकंड लगा हुआ है, तो उम्मीद करते हैं ये घोड़ा जीते यार यहाँ पे। उसके बाद नौ नंबर है मिलोज यार, <clears throat> लास्ट टाइम अरशद आलम के नीचे कुछ ड्रिफ्ट घोड़ा लगा कि कुछ क्लियर रन नहीं था और इस बार ट्रेवर बैठ गया, तो उम्मीद करते हैं घोड़ा यार जीते और सिंगल ही जीते। और यह आपके आगे ओड हैं यार दोस्तों, घोड़े बहुत हैं ओड, मैंने बताया कि मैं सिलेक्शन बहुत कम लेके चल रहा हूँ अपने पास, बाकी आप ओड भी देख सकते हैं। और ये फाइनल सिलेक्शन रहेगा इसमें मेरा यार नौ नंबर मिलोस पी ट्रेवर और दो नंबर आइदा माइंड आर एन दर्शन। पांचवी रेस में आ जाते हैं दोस्तों। पांचवी रेस यार चौदह सौ मीटर क्लास थ्री की रेस है। टर्मिंडस बहुत बढ़िया घोड़ा है यार, क्लास टू में बहुत बढ़िया रन है, कंट्रीब्यूटर के साथ तीसरा लगा था घोड़ा चौहान के नीचे, ढाई रुपये का भाव था क्लास टू में। आज क्लास थ्री जा रहा है घोड़ा, फिर उसके बाद विप लॉस हुई है राइजिंग सन के साथ पांचवा लगा है घोड़ा अरुल के नीचे।
आज अलाउंसी जॉकी बैठा दिया दर्शन, तो उम्मीद करते हैं ट्रमेंडस यार अच्छा रन दे यहाँ पे घोड़ा। और अकेला डिओरो उम्मीद कर सकते हैं यार टाइमिंग में बहुत अच्छा भाग रहा है घोड़ा, उम्मीद कर सकते हैं कि यहाँ पे दोबारा अपसेट कर सकता है घोड़ा। म्यूटेंट लास्ट टाइम बहुत बढ़िया जीता है यार, नो डाउट। सवा तीन लेंथों से थोड़ा सा लास्ट में पचास सौ दो सौ मीटर में जो भी थोड़ा सा घोड़ा ड्रिफ्ट हो रहा था, बट विवेक जी ने बहुत बढ़िया मैनेज किया। उम्मीद करते हैं यहाँ पे अक्षय जीता है, बट वेट का थोड़ा सा मुझे लग रहा है साढ़े नौ किलो साठ किलो में घोड़ा जा रहा है एकदम नौ साढ़े नौ किलो ऊपर लेके। तो let's see Akshay Kumar manage करे और घोड़े को एक बेटर रन दे, एक और विक्ट्री हो यार घोड़े की। और उसके बाद है व्हाट इज़ दिस यार, जैसा मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी इसी के ऊपर कि गेट में फंसा घोड़ा, और उम्मीद करते हैं कि यार इस बारी बेटर रन दे, गेट से अच्छा निकले जॉन के नीचे और घोड़ा जीते यार। ये आपके आगे ओढ़ है दोस्तों। म्यूटेंट को यार मैं दो रुपये लेके चलूँगा वेट की वजह से, वैसे रिंग में क्या होगा ये देखना पड़ेगा। और फाइनल सिलेक्शन रहेगा मेरा चार नंबर म्यूटेंट अक्षय कुमार, पाँच number what is this S John. Chhathi race में आ जाते हैं दोस्तों। छठी रेस यार 1100 मीटर की रेस है और क्लास फोर की रेस है। स्पार्कल बहुत बढ़िया घोड़ा है यार, उम्मीद करते हैं कि जीते इस बारी घोड़ा यार अंगद के नीचे। और कंट्रीज फ्लैश फ्रंट रनर है, और अगर आप देखोगे 1100 मीटर में साढ़े नौ लेंथों से जीता था 40 पैसे के भाव में, तो ये अपसेट कर सकता है घोड़ा यार। चार नंबर स्मार्ट कैडिलक 1100 मीटर का घोड़ा है, फ्रंट रनर है। फ्लाइंग फाल्कन बहुत बढ़िया घोड़ा है यार, टाइमिंग एक पाँच सत्तानवे में जीता हुआ घोड़ा है यार, बहुत बढ़िया टाइमिंग है, तो ये घोड़ा जीत सकता है यार दोबारा जॉन के नीचे। और नौ नंबर है यार इन फैबल, तो ये घोड़ा यार लास्ट टाइम इसमें जॉकी सस्पेंड हुआ है इनसेटिस्फैक्टरी, मेरे ख्याल से ये पी किरण राय इसी वजह से राइड नहीं कर रहा है और इसी घोड़े की वजह से सस्पेंड भी हुआ था। चौथा लगाया था घोड़ा यार, तो घोड़े की पोटेंशियल है, दिख रहा है दो रन उसके, तो ये आपके आगे ओढ़ है यार। और जो मेरा फाइनल पिक रहेगा दोस्तों इसमें नौ नंबर इन फैबल इनफेबल विवेक जी, पाँच number flying falcon S John.
और सातवीं रेस में आ जाते हैं दोस्तों। सातवीं रेस है यार सोलह सौ मीटर की रेस है क्लास टू की। तो इसमें एक नंबर है कुर्ग रेजिमेंट जे एच अरुल के नीचे। क्लास वन का घोड़ा है, क्लास टू जा रहा है यार। तो सी लॉइन के साथ छठा लगा था घोड़ा, डिस्टेंस मार्जिन बहुत कम है, चौवन से दो किलो का लाउंस है, साढ़े साठ किलो में जा रहा है। तो घोड़ा यार उम्मीद करते हैं कि बोर्ड में भी रहे और जीतने के भी चांसेस है। उसके बाद छः नंबर है यार, सादिक, बहुत बढ़िया विक्ट्री लास्ट टाइम थी इसकी और एस सकलेन बहुत बढ़िया राइड कर रहा है डिस्टेंस में यार। तो यहाँ पे उम्मीद कर सकते हैं दोबारा जीते यार घोड़ा 1600 में भी स्टार्ट टू फिनिश जा सकता है घोड़ा। और क्रिसेंडो यार लास्ट रन था जो अगर उससे ऊपर के रन देखेंगे, लास्ट रन 1400 मीटर में हासिब आलम के नीचे राइजिंग सन के साथ छठा लगा है, उससे ऊपर तीसरा दूसरा और जीता हुआ है 1400 मीटर में। तो यहाँ पे ये अपसेट कर सकता है, इस पर भी नज़र रखनी पड़ेगी, सरप्राइज कर सकता है यार। और उसके बाद है फ्लैश बॉन्ड यार, फ्लैश बॉन्ड हिंदू सिंह के नीचे घोड़ा ही बहुत बढ़िया है, कंटिन्यू मतलब एक रन खराब था, दो रन खराब थे, उसके बाद कंटिन्यू परफॉर्म कर रहा है और उससे ऊपर भी परफॉर्म ही कर रहा है घोड़ा। तो 1600 मीटर में उम्मीद करते हैं फ्लैश बॉन्ड भी अच्छा रन दे सकता है यार, जीत सकता है घोड़ा। और ये आपके आगे ओट है दोस्तों। और जो मेरा फाइनल पिक रहेगा दोस्तों, इसमें छः नंबर सादिक एस सकलेन, एक number Coorg regiment J H Arul. आ जाते हैं यार आठवीं रेस में दोस्तों, हेमावती million रेस है और 2000 मीटर की रेस है यार, मेजर इवेंट है ये भी और अगला रे, अगली रेस भी। तो इसमें मैंने पांचों को ही वैसे कंसिडर किया हुआ है क्योंकि बड़ी रेस है यार, हो जाता है कुछ कंसिडर करना पड़ता है। एक नंबर है माई ओपिनियन यार, आ, वैसे तो सिंगल ही हॉर्स है। फिर उसके बाद एंजेलिनो, एंजेलिनो यार इसके साथ भागा हुआ है माई ओपिनियन के साथ ही एक बारी, ठीक है, तो आप ये देख लेना ऑलरेडी, ठीक है। दो रन है मेरे ख्याल से, दो रन दो बारी भागे हुए हैं दोनों घोड़े एक बारी, माई ओपिनियन ने बीट किया हुआ है इसे, तो उम्मीद कर सकते हैं कि दोबारा माई ओपिनियन मारे। हेवलॉक क्रूज यार बहुत बढ़िया रन दे रहा था, दो रन आ, अगर आप 1600 मीटर का रन हटा दें बीच वाला प्राइजलेस गोल्ड के साथ, तो दो रन लास्ट टाइम भी अच्छा रन दिया था दर्शन के नीचे, बट फिर दोबारा जॉकी स्विच कर दिया यार, रमनदीप बैठा दिया है। तो देखते हैं घोड़ा अपसेट भी कर सकता है। ट्रस्ट बॉन्ड बहुत बढ़िया यार, 2000 मीटर में स्टार्ट टू फिनिश चला गया था, तो यहाँ पे ये घोड़े को भी कंसिडर कर सकते हैं अपसेट करने के लिए। mysore का ट्रैक है यार, कुछ भी हो जाता है यहाँ पे। एमेल्डा है, एमेल्डा यार कंटिन्यू जीतने की कोशिश कर रहा है, जैसे माई ओपिनियन बेंगलोर जा रहा है, mysore भाग रहा है, तो वो भी एक विक्ट्री, दो रन है ना, mysore में जीता फिर बेंगलोर में दो रन दे के आया है। तो उम्मीद करते हैं यार ये एमेल्डा भी इसी तरीके से बार बार लग रहा है घोड़ा, और लास्ट टाइम जॉकी पे फाइन भी हुआ है हिंदू सिंह के, तो उम्मीद करते हैं यहाँ पे यस नायडू के नीचे अपसेट कर सकता है घोड़ा। और इक्विपमेंट भी चेंज हुए, टी एस ऑफ करें गए हैं घोड़े के, तो ये आपके आगे ओढ़े दोस्तों। और जो इसमें मेरा फाइनल पिक रहेगा दोस्तों, माई ओपिनियन अक्षय कुमार। और आ जाते हैं नौवीं रेस में यार, नौवीं रेस में million है और 1600 मीटर की रेस है। ये रेस पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो एक नंबर है अश्व युद्धवीर यार, सूरज नायडू के नीचे सोलह सौ लास्ट टाइम बेंगलोर में स्टार्ट टू फिनिश गया है यस नायडू के नीचे। उम्मीद करते हैं इस बार भी जीते घोड़ा यार ये। फॉर्सेटी बहुत बढ़िया रन दे रहा है यार घोड़ा, दोनों रन बहुत बढ़िया है। लास्ट टाइम तो स्लो निकल के चौदह सौ जीता है घोड़ा, तो उम्मीद करते हैं दोबारा जीते यहाँ पे यार। इंप्रेसिव विक्ट्री है दोनों टाइमिंग के साथ में। स्टिल आई राइज यार, वाई एस श्रीनाथ यहाँ पे बहुत हार्ड राइडर है, सभी को पता है चीकू, तो उम्मीद कर सकते हैं कि यहाँ पे यार जीत सकता है घोड़ा। और स्टील आई राइज और अश्व युद्धवीर दोनों एक साथ मद्रास में भागे हुए हैं घोड़े, लोगों ने देख लिया होगा, बहुत लोगों ने, जिन्होंने नहीं देखा हुआ उनको बता देता हूँ, दोनों घोड़े एक साथ भागे हुए हैं यार। वो तीसरा लगा था अश्व युद्धवीर चौदह सौ मीटर में और ये चौथा लगा था, इसका लेट गैलप था। तो यहाँ पे इसलिए मैं बताना चाह रहा हूँ कि ये तीन नंबर अपसेट कर सकता है, जीत भी सकता है घोड़ा यहाँ पे, भाव में ही होगा वैसे तो। और ये आपके आगे ओड है दोस्तों। और इसमें मैंने यार रैपिडस अक्षय कुमार को भी लिया है, last time start to finish जीत गया था चौदह सौ मीटर में, इस बार सोलह सौ जाना है, तो इग्नोर नहीं कर सकते यार, ये भी अपसेट चांस है यहाँ पे। ये आपके आगे ओड, ओड है दोस्तों। फॉर्सेटी यार मैं आ, रन के हिसाब से इसको फेवरेट ही लेके चलूँगा, बहुत बढ़िया रन है दोनों के दोनों, और उम्मीद करता हूँ सोलह सौ में भी इसी तरीके से जीते घोड़ा यार। और जो मेरा फाइनल पिक रहेगा दोस्तों, एक नंबर अश्व युद्धवीर सूरज नायडू और दो नंबर फॉर्सेटी पी ट्रेवल। और जिनको स्टील आई राइस पसंद हो यार वो जरूर खेल सकते हैं, बहुत बढ़िया घोड़ा है, लेकिन मेरे को दो सिलेक्शन लेने हैं तो मैं दो ही ले पाऊंगा इसमें। और दसवीं रेस में आ जाते हैं यार, एक नंबर कलाहारी गोल्ड, इस बार ही जीतना चाहिए यार घोड़ा, कुछ लग नहीं रहा है फील्ड में भी। और उसके बाद एक घोड़ा है यार पाँच नंबर, बहुत बढ़िया रन दिया था लास्ट टाइम, स्लो निकल के भी गुड सेकंड लगा है घोड़ा यार अमेजिंग सफारी के साथ में। तो ये घोड़ा बारह नंबर गेट से जा रहा है, हासिब आलम के नीचे तीन किलो का लाउंस है, पचास किलो में जा रहा है। तो यहाँ पे अपसेट कर सकता है घोड़ा ज़रूर। ये आपके आगे ओड है दोस्तों। चार नंबर मैंने ओड में लिया हुआ है यार, शूज़ चेंज हो रहे हैं, इस वजह से मैं थोड़ा सा वो कर रहा हूँ। अगर शूज़ एल्युमिनियम से एल्युमिनियम ही जा रहा होता तो बहुत बढ़िया घोड़ा था चार नंबर भी। और ये फाइनल सिलेक्शन रहेगा दोस्तों मेरा कालाहारी गोल्ड अंगद के नीचे। तो ऑल द बेस्ट मेरे भाइयों, दोस्तों, और उम्मीद करता हूँ ये बड़े कार्ड में ज़रूरी नहीं है कि आप सारी रेसें खेलें। अगर बीच में दो तीन छोड़ भी देते हैं और बाकी रेसें खेल लेते हैं जहाँ पे आपको लगता है कि कुछ घोड़े आपको भी पसंद हो और मेरे सिलेक्शन से मैच कर रहे हो, तो उसे ही मजबूत करके खेलें और प्लेस खेलें, कोशिश करें कि प्लेस खेलें, सिर्फ विन के चक्कर में ना पड़ें, क्योंकि कार्ड बहुत टफ है यार। और एक रेस में जो मैंने सिलेक्शन निकाले हुए हैं ओट के हिसाब से आप समझ सकते हैं, आठ आठ नौ नौ सिलेक्शन एक रेस में निकल रहे थे, बट मैंने कोशिश करी है शॉर्ट करने की। होप आपके काम आए और आपका दिन अच्छा हो दोस्तों। बाय, मिलते हैं फिर यार इसके बाद बेंगलोर में। Bye, take care.